इस अध्याय में हम इपॉक्साइड वलय किस प्रकार खुलती है और किस प्रकार उसमें रासायनिक अभिक्रियाएँ होती हैं, इसका अध्ययन करेंगे। इपॉक्साइड वलय पर जब भी अभिक्रिया होती है तो वो वलय अम्ल अथवा क्षार उत्प्रेरक द्वारा खुल सकती है। जब अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में वलय खुलती है तो एस एन वन अभिक्रिया की भांति नाभिक स्नेही उस कार्बन परमाणु से जुड़ता है जिस पर प्रतिस्थापियों की संख्या अधिक हो, अर्थात नाभिक स्नेही सबसे पहले उस कार्बन परमाणु पर आक्रमण करता है जिस पर प्रतिस्थापी अर्थात जिस पर अधिक अधिक संख्या में परमाणुओं की संख्या होती है या समूह जुड़े हुए होते हैं। और जब क्षार उत्प्रेरक की उपस्थिति में इपॉक्साइड वलय खुलती है तो एस एन टू अभिक्रिया की भांति नाभिक स्नेही उस कार्बन परमाणु पर आक्रमण करता है जो कम प्रतिस्थापियों अर्थात जिन पर प्रतिस्थापियों की संख्या कम होती है। लेकिन एक बात दोनों में समान यह है कि जब इपॉक्साइड अणु में कार्बन परमाणु पर नाभिक स्नेही का आक्रमण इपॉक्साइड वलय के विपरीत दिशा में होता है, अतः इस कार्बन परमाणु के अभिविन्यास का प्रतिपन्न हो जाता है, जबकि इपॉक्साइड वलय के दूसरे कार्बन परमाणु का अभिविन्यास वही रहता है, क्योंकि उस कार्बन ऑक्सीजन बंध का विदलन नहीं होता। उदाहरण के लिए one two epoxy one methyl cyclohexane के इपॉक्सी वलय का अम्ल उत्प्रेरक द्वारा खुलना निम्न प्रकार प्रदर्शित किया जा सकता है। इस अभिक्रिया में हम देखते हैं कि one two epoxy one methyl cyclohexane पर जब हम एच बी आर की क्रिया कराते हैं तो सब सर्वप्रथम एच प्लस आयन ऑक्सीजन के लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन से क्रिया करता है और ओ एच बंध बनाकर वलय इपॉक्साइड की टूट जाती है। फिर हम जब बी आर माइनस अभिक्रिया करता है तो हम देखते हैं कि वो उस कार्बन परमाणु से जुड़ेगा जो कि यदि ज़्यादा स्थायी हो। प्रथम स्थिति में हम देखते हैं कि एक कम स्थायी कार्बोकैटायन का निर्माण होता है, क्योंकि उस ओ एच का अभिविन्यास और ब्रोमीन के जुड़ने के बाद अभिविन्यास एक ही दिशा में होता है। जबकि दूसरी अभिक्रिया में हम देखते हैं कि जब भी ओ एच जिस कार्बन परमाणु से जुड़ता है ठीक उसके विपरीत कार्बन परमाणु पर जब बी आर माइनस जुड़ता है तो हम देखते हैं कि दोनों का अभिविन्यास अलग-अलग होता है और अभिविन्यास अलग-अलग होने के कारण उस यौगिक का स्थायित्व अधिक होता है और इसमें अधिक स्थायी कार्बोकैटायन का निर्माण होता है, क्योंकि इसमें वलय खुलने के पश्चात अभिविन्यास में परिवर्तन हो जाता है। अतः इस अभिक्रिया में कार्बोनियम आयन का निर्माण होता है और अभिक्रिया एस एन वन अभिक्रिया द्वारा संपन्न होती है। अतः नाभिक स्नेही का आक्रमण वलय के उस कार्बन परमाणु पर होता है जिस पर एल्किल प्रतिस्थापियों की संख्या अधिक होती है। हम इस उदाहरण में देखते हैं कि जब हम इस इपॉक्साइड वलय या साइक्लोईथर वलय पर एच ओ एच की क्रिया कराते हैं किसी अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में, तो हम पाते हैं कि हमें विजनल डाइओल प्राप्त होते हैं। और जब इसकी क्रियाविधि को हम देखते हैं तो हम देखते हैं कि जब अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में इपॉक्साइड की वलय खुल जाती है और इसमें दो प्रकार के कार्बोकैटायन की बनने की संभावना होती है, लेकिन वह कार्बोकैटायन अधिक मात्रा में बनेगा जिस पर एल्किल प्रतिस्थापियों की संख्या अधिक होती है। अतः एच प्लस आयन जैसे ही ओ ऑक्सीजन परमाणु से क्रिया करता है तो वलय खुल जाती है और और वन डिग्री कार्बोकैटायन भी बनता है और टू डिग्री कार्बोकैटायन भी बनता है। वन डिग्री कार्बोकैटायन से जब जल का अणु जोड़ता है तो हम देखते हैं कि विजनल डाई डाइओल बनते हैं जो कि एच प्लस आयन त्याग करके एक स्थायी उत्पाद में परिवर्तित हो जाते हैं। इसी प्रकार इपॉक्साइड की वलय क्षार उत्प्रेरक की उपस्थिति में खुलती है तो क्षार उत्प्रेरक की उपस्थिति में एथिल एल्कोहल से क्रिया कराने पर इपॉक्साइड वलय टूट जाती है और योगात्मक उत्पाद का निर्माण होता है। जब हम चक्रीय ईथर की क्रिया C two H five O H के साथ कराते हैं किसी क्षार उत्प्रेरक की उपस्थिति में, तो हम देखते हैं कि वलय खुलकर एक यौगिक का निर्माण होता है। जब इसकी क्रियाविधि को हम देखते हैं तो ये C two H five O minus सर्वप्रथम आक्रमण करता है और चक्रीय ईथर में से ऑक्सीजन परमाणु अपने निकटस्थ बंध में से इलेक्ट्रॉन लेकर नेगेटिव आयन में परिवर्तित हो जाता है और कार्बोकैटायन पर C two H five O minus जुड़ जाता है। और फिर इसी प्रकार जब C two H five O H आक्रमण करता है तो ऑक्सीजन परमाणु जो कि ऋणात्मक है उस पर एच प्लस आयन जुड़कर यौगिक का निर्माण होता है। इस अभिक्रिया में एस एन टू अभिक्रिया विधि द्वारा संपन्न होती है जिससे संक्रमण अवस्था का निर्माण होता है। अतः इस अभिक्रिया में नाभिक स्नेही का आक्रमण वलय के उस कार्बन परमाणु पर होता है जिस पर जुड़ने वाले एल्किल समूह की संख्या कम होती है।
जब हम इस अभिक्रिया का अध्ययन करते हैं तो हम देखते हैं कि चक्रीय ईथर में C two H five O H alcohol की प्रेजेंस में एक अल्कोहल और ईथर यौगिक का निर्माण करता है। इपॉक्साइड वलय खुलने के अभिविन्यास। जब इपॉक्साइड वलय खुलने की अभिक्रिया अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में कराई जाती है तो कार्बोनियम आयन का निर्माण होता है। अभिक्रिया एस एन वन क्रियाविधि द्वारा संपन्न होती है, अतः उत्पाद के रूप में रेसेमिक मिश्रण प्राप्त होता है। रेसेमिक मिश्रण ऐसा मिश्रण है जिस पर दोनों प्रकार के अभिविन्यास अर्थात ऐसे यौगिक जो कि प्रकाश को दक्षिणावर्त घुमाते हैं और ऐसे यौगिक जो प्रकाश को वामावर्त दिशा में अर्थात दोनों दिशाओं में घुमाते हैं, उन दोनों के मिश्रण वाले युक्त यौगिक को रेसेमिक मिश्रण कहा जाता है। इस अभिक्रिया में नाभिक स्नेही का आक्रमण उस कार्बन परमाणु पर होता है जिस पर एल्किल समूह की संख्या अधिक होती है, परंतु क्षार उत्प्रेरक की उपस्थिति में अभिक्रिया एस एन टू क्रियाविधि द्वारा संपन्न होती है, जिससे संक्रमण अवस्था का निर्माण होता है और यह अवस्था अत्यधिक स्थायी, अत्यधिक अस्थायी होती है। जैसा कि हम अपने पूर्व की कक्षा में पढ़ चुके हैं कि एस एन वन और एस एन टू अभिक्रियाएँ एस एन टू में अस्थायी अवस्था का निर्माण होता है। अतः नाभिक स्नेही का आक्रमण उस वलय के उस कार्बन परमाणु पर संपन्न होता है जिस पर जुड़े एल्किल समूहों की संख्या कम होती है। अतः इस अभिक्रिया में कार्बन परमाणु से जुड़े समूहों का विन्यास परिवर्तन हो जाता है। इस घटना को वाल्डन प्रतिपन कहा जाता है। जब हम चक्रीय ईथर का अध्ययन करते हैं तो यदि हम H plus ion या H अम्ल उत्प्रेरक की अभिक्रिया में अभी की उपस्थिति में अभिक्रिया करते हैं तो एस एन वन अभिक्रियाएँ होती हैं और कार्बोकैटायन यानी टू डिग्री कार्बोकैटायन का निर्माण होता है और हमें मोर स्टेबल कार्बोकैटायन बनता है और अभिक्रिया के उत्पाद में हमें रेसिमिक मिश्रण प्राप्त होता है। लेकिन जब यही अभिक्रिया हम किसी क्षार उत्प्रेरक की उपस्थिति में कराते हैं तो यह अभिक्रिया एस एन टू अभिक्रिया होती है और हमें वाल्डन प्रतिपन प्राप्त होता है, अर्थात नाभिक स्नेही उस कार्बन परमाणु पर जुड़ता है जिस पर प्रतिस्थापियों की संख्या कम होती है।
इपॉक्साइडों की कार्बधात्विक यौगिकों से क्रिया। जब भी हम किसी चक्रीय ईथर या इपॉक्साइड की अभिक्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक या कार्बधात्विक यौगिकों से कराते हैं तो वलय में उपस्थित ऑक्सीजन परमाणु अपने निकटस्थ बंध को के इलेक्ट्रॉन को लेकर पृथक हो जाता है और ऑक्सीजन पर ऋणावेश आ जाता है, और जबकि जिस कार्बन परमाणु से वो बंध टूटता है उस कार्बन परमाणु पर धनावेश आ जाता है और कार्बधात्विक यौगिक ईथर की उपस्थिति में जुड़कर एल्कोहल का निर्माण करते हैं। इसी प्रकार जब हम एल लिथियम कार्बधात्विक यौगिक का अध्ययन करते हैं तो ऑक्सीजन परमाणु अपने निकट बंध से इलेक्ट्रॉन लेकर पृथक हो जाता है और ऑक्सीजन पर ऋणावेश आ जाता है, जबकि कार्बधात्विक यौगिकों में धातु पर धनावेश और एल्किल समूह पर ऋणावेश होता है। ऋणावेश कार्बन कैटायन पर जुड़कर एक स्थायी यौगिक का निर्माण करता है, जबकि ऑक्सीजन परमाणु पर धात्विक परमाणु जुड़ जाता है जो कि जल की उपस्थिति में एल्कोहल का निर्माण करता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि इपॉक्साइड वलय अम्ल उत्प्रेरक और क्षार उत्प्रेरक की उपस्थिति में खुल जाती है। क्षार उत्प्रेरक उत्प्रेरक की उपस्थिति में जब अभिक्रिया होती है तो अभिक्रिया एस एन टू अभिक्रिया होती है और वाल्डन प्रतिपन का निर्माण होता है, जबकि अम्ल उत्प्रेरक में अभिक्रिया साधारण अभिक्रिया द्वारा संपन्न होती है और वह कार्बोकैटायन बनता है जो अधिक स्थायी होता है। अर्थात इस प्रकार की अभिक्रिया में कार्बोकैटायन बनने की संभावना जितनी ज़्यादा होती है उसी आधार पर उनके उत्पादों, उत्पाद के बनने की संभावना ज़्यादा होती है। अतः उत्पाद रेसेमिक मिश्रण के रूप में प्राप्त होता है।